नमस्ते दोस्तों। दोस्तों ये जो एम के ट्वेल्व इंजन हमने खोल के रखा है, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि इसके अंदर क्या-क्या स्पेयर पार्ट्स सही है और क्या-क्या स्पेयर पार्ट्स ख़राब है। मैंने ये वीडियो तो पहले से कभी ऐसा नहीं बनाया जो आपको दिखाने के लिए, इसीलिए मैंने ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि सही स्पेयर पार्ट्स को कैसे पहचाने और गलत स्पेयर पार्ट्स को कैसे पहचाने। देखिए ये बेरिंग ख़राब हो गया है, इसी के वजह से आज खोलना पड़ेगा। दोस्तों ये चाइना मेड बेरिंग है, अगर आप ये चाइना मेड बेरिंग लगाएंगे ना तो छः महीने में आपको इंजन एक एक बार खोलना पड़ेगा। देखिए इसमें लिखा हुआ है एस सी एच, यानी ये चाइना मेड बेरिंग है। ये साठ रुपये में बाज़ार में मिल जाता है। ये बेरिंग कभी भी इंजन में मत डालिए। इंजन में बेरिंग डालेंगे, अगर ओरिजिनल बेरिंग डालेंगे ना तो एक बेरिंग एक सौ अस्सी रुपये से ऊपर आता है। इसी की वजह से आज इंजन को खोलना पड़ा, नहीं तो इंजन बराबर था, अच्छा भी था, चल रहा था। खाली रिंग, रिंग डाल के मैंने उसको लगा देता और कोई दिक्कत नहीं होती। ये देखिए टैपिट, ये टैपिट थोड़ा गड्ढा जैसा दिखाई देता है और गड्ढा जैसा लगता है भी है हाथ को। ये साइड का जो टैपिट है वो बिल्कुल सही है। और ये मैंने देखा रहा हूँ मैं आपको, ये, ये साइड का जो टैपिट है ये ख़राब हो गया है। कैसे पता करें ख़राब हो गया है? आपको केम शाफ्ट के ऊपर दाग दिखाई देगा, दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, ये देखिए दाग दिखाई देता है। ये जो काला वाला दाग वो नहीं है, जहाँ पीट रहा था वही दाग दिखाई देता है, वहाँ पर दिखाई देता है और यह एंड में भी दिखाई देता है ऊपर। यानी ये टैपिट खराब हो गया है, इसीलिए इंजन जब चलता है जैसे अंदर कोई पीट रहा है, पीटने की आवाज़ आता है, तो कान को सुनने के लिए वो ख़राब लगता है, अच्छा नहीं लगता है इंजन का साउंड। कोई भी अगर, अगर कोई भी दूर से देखेगा ना कि सुनेगा वो साउंड को, तो उसे पता चलेगा कि इंजन का काम मांग रहा है, ये इंजन ख़राब है। लेकिन इंजन बिल्कुल अंदर से सही है। ये देखिए ये टैपिट गड्ढा हो गया है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि उसको कैसे पहचाने, कैसे टेस्ट करें उसको कि टैपिट ख़राब हो गया है। टैपिट अच्छा है या ख़राब हो गया है उसको कैसे पहचानेंगे हम। देखिए इसमें तो दिखाई नहीं देता है, मैं किस जगह पर उसको रख देता हूँ टैपिट को ताकि आपको दिखा सकूँ। ये देखिए जो गैप दिखाई देता है ना, स्केल के नीचे जो गैप दिखाई देता है वो गैप दिखाई देना नहीं चाहिए। अगर वो गैप दिखाई देता है तो टैपिट ख़राब है, उसको बदल दो। थोड़ा भी गैप दिखाई नहीं देना चाहिए। इसी गैप के वजह से कैम शाफ्ट भी ख़राब कर देगा। और मैं अच्छा वाला जो टैपिट था उसका मैं उसको दिखाता हूँ।
देखिए कहीं पर भी किधर भी थोड़ा भी गैप नहीं है, यानी ये सही है, ये लगेगा, लेकिन दूसरा वाला जो उसको चेंज करना पड़ेगा। दोस्तों मैंने आपको एक बार और दिखाना चाहता हूँ चारों तरफ से, वही जो पुराना वाला मैं आपको दिखाना चाहता हूँ चारों तरफ से, ताकि आपको पता चले, ताकि आपको पता चले कि असल में चेक कैसे करते हैं। देखिए नीचे देखिए कितना गैप है, थोड़ा भी गैप नहीं रहना चाहिए। अगर गैप है, आपको दिखाई दिया गैप है तो तुरंत उसको निकाल दो, नहीं तो आप सारा सब कुछ फिट कर चुके हैं फिर भी वही साउंड आएगा इंजन का, फिर से आपको दोबारा खोलना पड़ेगा। ये देखिए उसका गियर भी ख़राब हो गया है, गियर तो हिल रहा है, उसका लॉक हिल रहा है, लेकिन ये भी ख़राब हो गया है। देखिए गियर का जो चारों तरफ जो दांत है ना, वो दांत भी ख़राब हो गया है, उसको भी हमें बदलना पड़ेगा। दांत तो उसका पूरा दाग हो गया है और कुछ दिन चलता, पाँच छः महीने चलता और ख़राब भी, वो, वो बिल्कुल टूट जाता। ये भी बड़ा वाला भी वही है, क्योंकि अगर हम उसको चेंज करेंगे ना तो दोनों को चेंज करेंगे, क्योंकि एक सेट में आता है, दो सौ छप्पन रुपये आता है उसका रेट, दोनों आता है एक ही पैकेट में। छोटा वाला चेंज करोगे तो बड़ा वाला भी चेंज करना पड़ेगा, दोनों गियर सेम चेंज कर दो। और रहा पिस्टन रिंग, पिस्टन रिंग को मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए गवर्नर, गवर्नर बिल्कुल सही है, दोनों साइड का जो लगा हुआ है ना, वो दोनों साइड में अगर हो, होता है और फ्रीली घूमता है तो सही है, दांत नहीं टूटा है तो सही है, कोई दिक्कत नहीं। अभी हम रिंग डालते हैं, रिंग दिखाता हूँ मैं आपको। दोस्तों इसी रिंग की वजह से ही हमें इसको खोलना पड़ेगा, क्योंकि एक घंटे में सौ ग्राम इंजन ऑयल खा जाता था ये। देखिए कितना गैप है, देख लिया आपने, इतना गैप में एक घंटे में सौ ग्राम ऑयल इंजन ऑयल वो खा जाएगा। जितना पेट्रोल डीजल का दाम है, केरोसिन का दाम है, इंजन ऑयल उससे ज़्यादा दाम है, वो कितना डालेगा लाके कस्टमर। इसीलिए रिंग खोलने के लिए मैंने उसको खोला था, लेकिन अंदर देखा तो ये सब ये सब चीज़ें हैं, इसीलिए मैंने आपको दिखाना चाहा। देखिए सीआर बेरिंग बिल्कुल सही है, सीआर बेरिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं, खाली हम उसको नया रिंग डाल देंगे। पिस्टन भी सही है, खाली हम उसको नया रिंग डाल देंगे, दोनों बेरिंग डालेंगे और एक टेपिट डालेंगे।
और ये पूरा पैकिंग किट, इसका पैकिंग टूट चुका है। ये देखिए पैकिंग टूटा होकर पड़ा है। बस इतना ही काम था। खाली मैं आपको दिखाने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया हूँ, नहीं तो एम के ट्वेल्व का मैंने सारा इंजन का वीडियो बना चुका हूँ। कोई भी छोटा आदमी, अगर अनपढ़ आदमी भी ये वीडियो देखेगा तो इंजन अपना बना सकता है, कोई दिक्कत नहीं। अगर कहीं पर भी नहीं आता है तो मालूम नहीं पड़ता है तो मेरे को डायरेक्ट फ़ोन कर सकते हो। मेरा number eight six five double eight five nine six double two है, कभी भी आप फ़ोन कर सकते हो। क्योंकि इंजन दोस्तों, इंजन मेरे पास नहीं रहता है, आपके पास रहता है। इसमें क्या फॉल्ट है ये तो मेरे को नहीं मालूम, मैं कुछ ही बता सकता हूँ।